हेलो ऑल, सबका स्वागत है Apna govt job channel पे। तो UPPCL ASSISTANT ENGINEER का जो एग्जाम है आपका, ठीक है, उसका जो Exam date है वो फिर से चेंज हो गया है। तो डेफिनेटली हम डिस्कस करेंगे वो कि क्या आपका न्यू Exam date है और क्या ये फिर से पोस्टपोन हो सकता है और होगा तो कितना होगा, ठीक है। और नेक्स्ट जो है अपना जो फाइनल Preparation STRATEGY है, जैसे कि आपको पता है जो लास्ट वीडियो था Preparation STRATEGY का, अगर आपने नहीं देखा हो तो कंपलसरी देख लो, कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा लिंक। तो उसके बाद ही ये वीडियो आप कंटिन्यू करो, ठीक है। तो उसका ही कंटिन्यूएशन में ये सेकंड पार्ट है और टोटल आपका थर्ड वीडियो है UPPCL के लिए, राइट। तो फॉर्म का लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट जैन है, जिन्होंने फॉर्म नहीं देखा तो आप फॉर्म फिल कर दो प्रॉपरली, फॉर्म का वीडियो देखो और फिर फॉर्म भर दो। ज़्यादा मतलब रुको मत थर्टी फर्स्ट तक, उससे पहले आप फिर फॉर्म फिल कर दो, राइट। तो सबसे पहले न्यू Exam date जो है आपका वो क्या है, तो अभी जो है पहले जो आपका एग्जाम था, मतलब जो आपका फॉर्म आया था तब आपका सेकेंड वीक में था फेब्रुआरी के, राइट। अभी ये फिर से चेंज हो गया है और अभी ये हो गया है लास्ट वीक ऑफ फेब्रुआरी, ठीक है। तो इसका आपको नोट करना है। अभी ये लास्ट वीक ऑफ फेब्रुआरी है तो ये फिर से चेंज हो सकता है कि नहीं, तो डेफिनेटली ये आपका कोविड पे डिपेंड है, कोविड के केसेस कैसे है, सिचुएशन कैसे है उस टाइम, पूरा उस, उस पर डिपेंड है। और आई होप कि तब तक, मतलब अभी ये दो तीन वीक में अगर सिचुएशन कंट्रोल में आ गई तो डेफिनेटली आपका जो एग्जाम है वो लास्ट वीक ऑफ फेब्रुआरी में कंपलसरी होगा ही होगा, ठीक है। क्योंकि उन्होंने अगर पोस्टपोन करना था तो बहुत ज़्यादा टाइम देते हैं, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम कुछ कुछ मार्च में गए हैं, कुछ कुछ अप्रैल में गए हैं, कुछ कुछ को पता नहीं है, तो उन्होंने डेट ही मेंशन नहीं किया है, राइट। तो इसलिए जो UPPCL है उनको एग्जाम क्विकली आपका कंडक्ट कराना है, बाद में इंटरव्यू भी आपको होने वाला है तो प्रोसेस में टाइम जाएगा। तो सेकंड वीक और लास्ट वीक मतलब दो वीक उन्होंने सिर्फ एड ऑन किए हैं, और अगर ये फिर से बढ़ा तो मैक्सिमम आपको वन टू टू वीक का ही एक्सटेंशन मिलेगा, मतलब मार्च के सेकंड वीक तक ये एग्जाम पहुंच जाएगा, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं पहुंचेगा। अभी आपका काम क्या है, ये, ये जो लास्ट वीक है, मतलब अगर डेट में बोलूँ मैं आपको तो ट्वेंटी सेवेंथ और ट्वेंटी एट फेब्रुआरी, ठीक है। तो ये आप पकड़ लो, आपका Exam date हो सकता है। तो यही डेट आपको फाइनल करके अपना जो प्लान है और नंबर ऑफ डेज में आपको जितने भी सब्जेक्ट कंप्लीट करना है वैसा प्लान करो प्रॉपरली, ठीक है। तो ये आपका Exam date के बारे में इंफॉर्मेशन थी। अभी जो लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था क्या क्या सब्जेक्ट आपके कैसे करने हैं, तो फिर से हम उधर ही आते हैं, ठीक है। जो नॉन टेक्निकल सिलेबस है सबके लिए कॉमन है, EC electrical CSE के लिए। तो लास्ट वीडियो में मैंने बताया था नंबर सीरीज आपका कंप्लीट हुआ होगा, analogy, coding decoding, blood relation, direction test, ठीक है। ये इतना आई होप कि आपका कंप्लीट हुआ होगा और कुछ कुछ जन का तो पूरा पोर्शन ही कंप्लीट हुआ होगा, तो डेफिनेटली आपको रिवीजन करते रहना है कंटिन्यूसली। नेक्स्ट जो है एप्टीट्यूड रीजनिंग में ये जो सेक्शन है, इंपॉर्टेंट चैप्टर जो है आपका वो है non verb Venn diagram and syllogisms, ठीक है। तो इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको पूछेंगे, अच्छे से करना है, पहले वेन डायग्राम करना है, फिर सिलॉक्स पे आना है, बाद में फिर डीआई और पजल, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके चैप्टर है, डीआई और पजल, ठीक है। इसके बाद फिर आपको आना है नॉन वर्बल रीजनिंग पे, पेपर कटिंग, पेपर फोल्डिंग, और इसमें वाटर इमेज आ गया, ठीक है, क्लॉक आ गया, क्लॉक इमेजेस, बहुत सारे चैप्टर्स है इसमें, तो इजीली आप ये भी चैप्टर कर सकते हो, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन ऑफ डायग्राम्स, लाइन आइडेंटिफिकेशन, बहुत सारे चैप्टर्स इसमें, तो ये आपको करना है कंपलसरी, ठीक है। फिर एनालिटिकल में आपको तीन मेजर अपने चैप्टर्स है जो कि है statement and conclusion, statement and argument and statement and मतलब कोर्स ऑफ एक्शन, ठीक है, कोर्स ऑफ एक्शन सी ओ ए। तो ये तीन आपको चैप्टर अच्छे से करने हैं और इसके बाद फिर लास्ट में डेटा सफिशिएंसी ये आपको करना है, ठीक है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी अगर टाइम है तो आप करो, ऑप्शन में मत डालो। तो इतना पूरा सिलेबस एप्टीट्यूड रीजनिंग का आपको कवर करना है। रिसोर्सेज ऑलरेडी मैंने लास्ट वीडियो में बता दिए थे, वही से हमको रेफर करने हैं। सेकेंड जो आता है अपना सेक्शन वो है जनरल अवेयरनेस, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके ओवरऑल सिलेक्शन में, ठीक है। तो अभी जो सवाल आता है करंट अफेयर्स तक किधर तक पढ़ने हैं, तो हमने लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था अगस्त से स्टार्ट करने के लिए, ठीक है। तो अभी आपको जाना है अगस्त से ही टू फेब्रुआरी तक, ठीक है। मतलब अगस्त से आपको फेब तक आना है और इतने सब करंट अफेयर पढ़ना है। अगर डेट भी आपको बोलूँ तो एटलीस्ट ट्वेंटियथ फेब्रुआरी तक आपको सभी करंट अफेयर्स पढ़ना है। रिसोर्सेज ऑलरेडी लास्ट वीडियो में बताया था, वही आपको यूज़ करना है, बाकी एक्स्ट्रा कुछ करने की जरूरत नहीं है। इसके बारे में मैंने डिस्कस नहीं किया था, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटी। तो ये भी अगर आपके पास टाइम है तो लूसेंट से क्विकली पढ़ लो, ठीक है। और फिर अपने जो टेलीग्राम पीडीएफ डेली आ रहे हैं आपको पता ही होगा, जो नहीं, जिनको नहीं पता डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक है, वो ज्वाइन कर लो और उसमें से मैक्सिमम आपके जो क्वेश्चन है वो प्रैक्टिस करो, ठीक है। वो क्वालिटी क्वेश्चन है और वो वही क्वेश्चन है जिनकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है आपको पूछने के लिए फिर से, ठीक है, रिपीट होने की। इसलिए सिर्फ टेलीग्राम पीडीएफ के करंट अफेयर के क्वेश्चन हो, चाहे जनरल स्टडीज हो, ओवरऑल जनरल अवेयरनेस का ये जो सेक्शन है उसमें से ही प्रैक्टिस करो, बाकी प्रैक्टिस के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है, राइट। ओके, हिंदी तो मैंने बोला था आपको कि 80% आपका ग्रामर से ही कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अभी बचा 20% तो उसमें आपका आ गया है मुहावरे। अभी ये तो पूरा अनलिमिटेड रहता है, जो फेमस मुहावरे यूज़ करते हैं हम डेली लाइफ में वो आपको बताऊंगे, लेकिन इसमें ज़्यादा स्पेशल टाइम इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें से कुछ भी मुहावरे आपको आ सकते हैं, ठीक है। एक दो मतलब यूट्यूब पे वीडियो होगा टॉप मुहावरे या ऐसे कुछ, तो वो देख सकते हो, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, ये छोड़ दिया तो भी चलेगा, ठीक है। बाद में रस, छंद, अलंकार, तो ये आपका लगभग ग्रामर के साथ ही कंप्लीट हो जाएगा। और अपठित बोध, तो ये आप एग्जाम हॉल में भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। इसमें कुछ ये नहीं है, पैराग्राफ रीडिंग वो सब, तो वो आप आराम से कर सकते हो। बाकी तो पूरा आपका ग्रामर से सब चीज़ें कवर हो ही गई है। और बुक मैंने ऑलरेडी आपको बताया था, वही रेफर करना है, ठीक है। तो ये तो कॉमन सिलेबस था तीनों branches के लिए। अब अपना जो फाइनल फेज है टेक्निकल के लिए क्या करना है आपको twenty first Jan to twenty four February हम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट हम करेंगे डिस्कस ईसी के लिए, बाद में इलेक्ट्रिकल के लिए और बाद में सीएससी के लिए। तो नीचे आपको आपका टाइम स्टैम्प दिख रहा होगा, तो उस टाइम स्टैम्प पे क्लिक करो और आप अपने जो सेक्शन है चाहे किसी भी ब्रांच से हो वो ब्रांच का पर्टिकुलर देख सकते हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इसी से टेक्निकल का स्ट्रैटेजी। तो ऑलरेडी हमने तीन सब्जेक्ट कर लिए थे और इसके साथ साथ हमने लीनियर अलजेब्रा मैंने आपको बोला था करने के लिए अच्छे से, तो ये I hope आपका क्लियर होगा होगा। और जिनका पूरा सिलेबस हो गया है तो उनको जस्ट एक बार देखो वीडियो, क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उसका मैक्सिमम टाइम्स रिवीजन करो, ठीक है। नेक्स्ट आता है सब्जेक्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। तो वो क्या है, नंबर रिप्रेजेंटेशन। इसमें आपको सभी चीज़ें करनी है, सभी कन्वर्जन्स करने हैं। डेफिनेटली टू टू थ्री क्वेश्चन इसमें से आपको आ सकते हैं।
इसमें binary integer floating point number का कंसेप्ट अच्छा है, ठीक है। ओवर ओवर जो ओवर ओवर हेड है वो भी अच्छे से आपको करना है कंसेप्ट ओवरफ्लो। बाद में कॉम्बिनेशन सर्किट्स है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, के मैप, बुलियन अलजेब्रा, इसमें सभी चीज़ें करनी है, ओके। बाद में फिर लॉजिक गेट्स और उसके स्टैटिक सीमॉस इंप्लीमेंटेशन, तो जस्ट आपको पता होना चाहिए कि एंड गेट का सीमॉस इंप्लीमेंटेशन कैसे है और गेट का कैसे है, ओके। बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको रहनी चाहिए। एरिथमेटिक के सर्किट से ये आपको करना है, कोड कन्वर्टर्स भी करने हैं, मल्टीप्लेक्सर, डीमल्टीप्लेक्सर, इनकोडर, डिकोडर, ये चारों चीज़ें आपको अच्छे से करनी है, ठीक है। तो ये सेकंड चैप्टर था। थर्ड आपका आएगा सिक्वेंशियल, तो सिक्वेंशियल में फर्स्ट आपका बेसिक जो डिफरेंस है असिंक्रोनस सिंक्रोनस का वो पता होना चाहिए। बाद में फिर बेसिक आपका लैचेस फ्लिप फ्लॉप, इसका डिफरेंस पता होना चाहिए, ओके, और इंडिविजुअल मीनिंग क्या है वो पता होना चाहिए। फिर आता है काउंटर पे, तो काउंटर के जितने भी टाइप्स है वो टाइप्स के आपको कितने बिट्स लगते हैं, कितना मॉड नंबर होता है, ठीक है, वो इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए। शिफ्ट रजिस्टर के चारों टाइप को करने हैं। फाइनाइट स्टेट मशीन नहीं किया तो भी चलेगा, ऑप्शनल है, ओके, अगर आपको करना है तो कर सकते हो, लेकिन मुझे लगता नहीं वो क्वेश्चन पूछेंगे। Propagation delay, setup and hold up time and critical path delay, इसके जब बेसिक आपको याद रखना है क्या होता है, और ओके मतलब जस्ट बेसिक आपको रिलेशन पता होना चाहिए हर एक का। नेक्स्ट जो आता है सैम्पल एंड होल्ड सर्किट, तो होल्डिंग कैपेसिटर क्या करता है, just basic information again. ADC DAC most important है, इसमें से आपको एडीसी के टाइप्स, ठीक है, ये आ सकते हैं, जो नॉर्मल न्यूमेरिकल है रेजोल्यूशन वाले वो आ सकते हैं। आउटपुट निकालो, इनपुट दिया है आपको या इनपुट दिया है आउटपुट निकालो। डीएसी के भी टाइप्स आपको करने हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर ये, इसमें से डेफिनेटली आपको टू टू थ्री क्वेश्चन भी इसमें से मिलेंगे, ठीक है। सेमीकंडक्टर मेमोरीज का भी इंपॉर्टेंट है, बेसिक ही याद रखना है रोम, एस रैम, ड्रैम के लिए। और लास्ट आपका आता है कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें आपका मशीन इंस्ट्रक्शन है, एड्रेसिंग मोड से A L U, data path and control unit, instruction pipelining. तो इसमें से अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका वो है पांचों आपके एड्रेसिंग मोड से वो, बाद में इंस्ट्रक्शन पाइपलाइनिंग, ये जो चैप्टर है दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी मशीन इंस्ट्रक्शन बहुत सारे हैं, अगर छोड़ भी दिया तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन किया तो एडवांटेज ही रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है जो आपके रिसोर्सेस है, तो इसके लिए गेट के one mark and two mark question आपको प्रैक्टिस करने हैं और ई एस के भी क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने हैं कंपलसरी, ठीक है। डी इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है और मैक्सिमम वेटेज आपका रहेगा टेक्निकल में, इसलिए इसको अच्छे से प्रैक्टिस करना है। हर एक चीज़ जो भी मैंने बोला इंपॉर्टेंट है तो उसका डबल प्रैक्टिस करो। ई एस सी का नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अपना सब्जेक्ट है ई डी सी। तो ई डी सी में जस्ट आपको बेसिक लेवल पे पढ़ाई करनी है, ज़्यादा इसमें डीप जाना नहीं है, ठीक है। हम UPPCL के लिए पढ़ रहे हैं, गेट के लिए नहीं पढ़ रहे हैं। तो बेसिक में क्या आएगा, intrinsic extrinsic basic difference first, तो बाद में जो भी कंसेप्ट है सब आपके आते हैं इसमें, वो आपको करना है। इक्विलिब्रियम कैरियर कॉन्सेंट्रेशन क्या है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट बैंड गैप, ठीक है, सेमीकंडक्टर बैंड गैप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद फिर आपका एलईडी लेजर फोटोडायोड बेसिक, ये आपको करो, बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए इसका। कैरियर ट्रांसफर थोड़ा इंपॉर्टेंट है, diffusion current, drift current, mobility resistivity, इसका रिलेशन कंडक्टिविटी से क्या है, ठीक है। Generation and recombination of carriers, अगर ये छोड़ा तो भी चलेगा, लेकिन फिर भी एक बेसिक आइडिया लेके रखो और जो रिलेशन अपना फेमस वो याद रखो, क्योंकि ऐसे भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है।
पॉइजन कंटिन्यूटी इक्वेशन ऑप्शनल है, करना है तो करो, नहीं तो फिर छोड़ भी सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका UPPCL के लिए पीएन जंक्शन होने वाला है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट इसमें से कंसेप्ट आएंगे, तो वो अच्छे से आपको याद कर याद रखने हैं, ठीक है। बाद में नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ डायोड, तो हर एक डायोड जो आपके है डोपिंग लेवल्स के हिसाब से फर्स्ट आपका आता है इसमें टनल, बाद में जेनर है, शॉटकी है। तो हर एक का वर्किंग प्रिंसिपल याद रखो, ठीक है। जो अपने इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है एवलांच ब्रेकडाउन, जेनर ब्रेकडाउन, वो भी आपको अच्छे से याद रखने हैं। नेक्स्ट बीजेटी का एक हर एक चीज़, चाहे वो बीजेटी को आइडेंटिफाई करना है किस मोड में है, ठीक है, बाकी किस मोड के लिए क्या क्या junction, reverse bias forward bias चाहिए, वो बेसिक चीज़ आ गई इसमें। बीजेटी का वर्किंग प्रिंसिपल ईच मोड में क्या क्या होता है, कैसे अंदर काम होता है, ओके, इलेक्ट्रॉन्स कैसे फ्लो हो रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो है अर्ली इफेक्ट, वो आपको याद रखना है। तो इस तरीके से बीजेटी के सभी कंसेप्ट आपको याद रखने हैं। मॉसफेट में डायरेक्टली आपको मॉसफेट में आना है, क्योंकि इसमें आपका मॉस कैपेसिटर जो है वो आपको करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो जैसे मॉसफेट के जो रीजन्स है अपने लीनियर, ट्रायोड, डीप ट्रायोड, उसमें क्या क्या होता है, वीडीएस का वीजीएस के साथ रिलेशन क्या है, वीटी के साथ रिलेशन क्या है, ये आपको बताना चाहिए। और करंट का इक्वेशन जो ड्रेन करंट है उसका भी जो इक्वेशन है वो आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। बाकी मॉस कैपेसिटर को टच करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो इस तरीके से आप ईडीसी कंप्लीट करोगे। और इसका जो रिसोर्सेज है प्रैक्टिस के लिए, तो आपको क्या यूज़ करना है, गेट के वन मार्क के क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने हैं और इसके साथ साथ ईएससी के भी क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने हैं। अगर ज़्यादा हो रहा है तो पी एटलीस्ट ट्राई करो कि पी एन जंक्शन ईएससी के क्वेश्चन भी सॉल्व करो पी एन जंक्शन के लिए, और बीजेटी एंड मॉसफेट, ठीक है। ये तीन चैप्टर के एटलीस्ट ईएससी के भी क्वेश्चन सॉल्व करो, बाकी के सबके गेट के वन मार्क कंपलसरी है, ठीक है। अगर ईएससी भी करो तो डेफिनेटली एडवांटेज रहेगा, लेकिन नहीं नहीं है। नेक्स्ट सब्जेक्ट जो है एनालॉग सर्किट्स है, मेजरली तीन पे फोकस है, डायोड, बीजेटी एंड ओपैम्प। तो डायोड में आपके सभी जो एप्लीकेशन है डायोड के, क्लिपिंग, क्लैंपिंग, रेक्टिफायर सब आएंगे, ठीक है। जनरल रेगुलेटर भी पकड़ लो इसमें, तो उसका एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पढ़ाई करना पड़ेगा, इसके न्यूमेरिकल्स आपको देखने को मिलेंगे UPPCL में। नेक्स्ट है बीजेटी और मॉसफेट, तो इसमें जो बेसिक आपका आता है बाइसिंग वो आएगा, एसी कपलिंग है, स्मॉल सिग्नल एनालिसिस है, ठीक है। ये नहीं किया तो भी चलेगा, क्योंकि मुझे लगता नहीं उस पर्टिकुलर टाइम स्लॉट में आप कर पाओगे और वो पूछेंगे भी नहीं, ठीक है। लेस वेटेज है टॉपिक, तो ये आपको छोड़ना है तो छोड़ सकते हो। फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स कंपलसरी करना है। करंट मिरर डिफरेंशियल एम्पलीफायर अच्छे से आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये लगेगा ही इन्फॉर्मेशन, ठीक है। ओपैम्प सर्किट्स, जो भी ओपैम्प के एप्लीकेशन है, इन्वर्टिंग एंड नॉन इन्वर्टिंग, सभी चीज़ें आपको अच्छे से करनी है। हर एक एप्लीकेशन का जो एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू है वो अच्छे से आपको पता होना चाहिए, हर एक का आउटपुट क्या रहता है, कैसे रहता है, कैसे फाइंड करते हैं, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट अपने कंसेप्ट है जैसे कि वर्चुअल शॉर्ट, वर्चुअल ग्राउंड, सभी चीज़ें अच्छे से करनी है, बायस करंट, ऑफसेट करंट, सभी चीज़ें, ओके। लास्ट में फिर आता है आपका ऑसिलेटर, वो भी करना ही है। तो यही आपको सिंपली शॉर्ट में बता दिया मैंने एनालॉग में क्या क्या करना है। इसके आप कंपलसरी गेट के one mark and two mark question solve करो, ठीक है। ईएससी के अगर टाइम मिलता है तो करो, ऑप्शनल है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा एटलीस्ट ओपैम्प के क्वेश्चन ईएससी से पूरे प्रैक्टिस करो, ठीक है। इतना मैं आपको रिकमेंड करूंगा।
ओके, नेक्स्ट है जो इसी का कम्युनिकेशन है उसके बारे में मेजरली तीन चार टॉपिक्स है इसमें। फर्स्ट है एनालॉग कम्युनिकेशन, एक तो A M F M D M आपको करना है, ठीक है। बाद में हर एक का स्पेक्ट्रा क्या रहता है और रिसीवर्स का जो चैप्टर है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। सबका बैंडविड्थ भी याद रखो और बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो भी याद रखो। मॉड्यूलेशन इंडेक्स क्या होता है, मॉड्यूलेशन क्या है, सभी चीज़ें इसमें इंक्लूड हो जाएंगी। Second digital communication most important है, इसमें P C M, D P C M, digital modulation techniques जो है अपनी S K, F S K, P S K, वो अच्छे से याद रखो। उसके बैंडविड्थ, उसका जो एरर है, ठीक है, अच्छी चीज़ सब याद रखना चाहिए, बीट रेट, सभी चीज़ें। बाद में I S I का कंसेप्ट भी आपको याद रखना है। मैप एम एल डिकोडिंग छोड़ दिया तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैच फिल्टर का जस्ट बेसिक याद रखो, okay. S N R B R ये भी छोड़ दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फंडामेंटल एरर करेक्शन करना ही है, कंपलसरी पूछ सकते हैं क्वेश्चन। बहुत सारे क्वेश्चन अभी जो ट्वेंटी वन में कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हुए उसमें पूछे हैं, ओके। और उसमें से फेवरेट जो है हैमिंग डिस्टेंस है और एफ एंड सी आर सी, तो इसलिए मुझे लगता है UPPCL में भी चांसेस है कि इसमें से क्वेश्चन आपको आएंगे, ओके। और बाद में इंफॉर्मेशन थ्योरी में जैसे एंट्रोपी का फॉर्मूला जो है वो एक बार देख लो, न्यूमेरिकल मतलब टफ है इसमें आना, फिर भी एक ईजी आपको दे सकते हैं। म्यूचुअल इन्फॉर्मेशन और चैनल कैपेसिटी थ्योरम अच्छे से इसका थियरी पढ़ के जाओ, ठीक है। और फिर आता है अपना रैंडम प्रोसेस। तो रैंडम प्रोसेस में अगर आपको पूरा ऑप्शन में डालना है तो डाल सकते हो, मैक्सिमम क्वेश्चन में नहीं पूछेंगे, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड करूंगा auto correlation and power spectral density अच्छे से करो। और बाकी प्रॉपर्टीज ऑफ वाइट नॉइज भी एक बार देख लो। Filtering of random signals through L T I system ये छोड़ दिया तो भी चलेगा, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो इतना कम्युनिकेशन में से करो। कम्युनिकेशन भी आपको बेसिक लेवल पे पढ़ना है, ज़्यादा इसमें डीप जाना नहीं है। अच्छे से बेसिक क्वेश्चन आपको आएंगे इसमें, ज़्यादा डीप नहीं आएंगे। और इसके लिए कम्युनिकेशन के लिए रिकमेंड करूंगा गेट वन एंड टू मार्क्स के दोनों प्रैक्टिस करो क्वेश्चंस, ठीक है। और ई एस सी भी करो। ई एस सी के मेजरली आपका एनालॉग और डिजिटल कम्युनिकेशन इसके ही प्रैक्टिस करो। अगर and random variable important theory करना है तो कर सकते हो, लेकिन ये ऑप्शन रहेगा, ओके। नेक्स्ट है ई एम टी। तो ई एम टी का भी आपको बेसिक लेवल पे करना है, ज़्यादा इसमें डीप जाना नहीं है। उसमें क्या आएगा आपका मैक्सवेल इक्वेशन, सभी इक्वेशन याद रखने हैं, ठीक है, डिफरेंशियल और इंटीग्रल दोनों फॉर्म में। बाद में बाउंड्री कंडीशन हमेशा ही आता है क्वेश्चन हर एक एग्जाम में, तो इसमें भी आएंगे ही। और फिर पॉइंटिंग वेक्टर और वेव इक्वेशंस अच्छे से याद रखने हैं। सेकंड आपका टॉपिक आता है इसमें plane wave properties, reflection, refraction, polarization, phase group velocity, okay, propagation through various media, अलग अलग मीडिया जो है उसमें से अगर अपना जो वेव है वो ट्रांस-, ट्रांसफर होता है तो क्या क्या चीज़ें चेंज होगी, स्पीड चेंज होगी, ग्रुप वेलोसिटी चेंज होगी, वीपी फेज वेलोसिटी चेंज होगी, सभी चीज़ें अच्छे से याद रखो। एंड स्किन डेप्थ कैलकुलेशन, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो नेक्स्ट है वो ट्रांसमिशन लाइन है, तो इसमें से भी अच्छे से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। बेसिक करना है, ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेशन इसमें नहीं है, ठीक है, अच्छे से करो, सभी फॉर्मूलेज है याद करना है। और एस पैरामीटर एक मेन आपका रोल प्ले करेगा। इंपिडेंस ट्रांसफॉर्मेशन ये छोड़ दिया तो चलेगा, ओके।
रेक्टेंगुलर सर्कुलर वेव गाइड बाद में आता है, फिर optical fibre and antenna. Antenna में ज़्यादा डिटेल में जाना नहीं है, बेसिक बेसिक जस्ट थ्योरी याद रखो। ऑप्टिकल फाइबर में अच्छे क्वेश्चन आपको पूछे मिलेंगे और वेव गाइड आते ही है क्वेश्चन रेक्टेंगुलर सर्कुलर के दोनों के, तो ये भी आपको अच्छे से करना है, ठीक है। तो इसके लिए भी रिकमेंडेशन जो है, सबसे पहले गेट वन एंड टू मार्क्स सभी चैप्टर्स के करो और ईएससी के खासकर transmission line and rectangular wave guide और जो आपका ऑप्टिकल फाइबर है आपको ये भी क्वेश्चन कर सकते हो इधर से, और एंटीना, ये तीन चैप्टर करो, ओके। बाकी गेट वन एंड टू मार्क्स में ये जो फर्स्ट टू चैप्टर्स है वो इनफ है, इसमें ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, सभी कंसेप्ट अच्छे से इसमें कवर हो जाएंगे, ओके। और लास्ट जो आता है अपना इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स है, ऑलरेडी अलजेब्रा आपने किया होगा, उसके बाद प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स के ज़्यादा वेटेज आ सकते हैं, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस है, वेक्टर एनालिसिस है, डिफरेंशियल इक्वेशन और कैलकुलस है, ठीक है। तो ये अच्छे से आपको सभी चैप्टर करने हैं। इसके लिए भी जो आपका रेफरेंस है गेट के वन मार्क के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस सबके सब branches के आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है, हर एक चैप्टर के, तो इतना इनफ है, बाकी मैथ्स में आपको ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है। तो ओवरऑल जो है आपका पेपर मिक्स रहेगा, मतलब ईजी टू मॉडरेट, ठीक है। तो ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, जो भी मैंने बताया है वही अच्छे से करो, मैक्सिमम रिवीजन उस पर दो जो मैंने बताया है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स UPPCL के लिए, तो डेफिनेटली आपके चांसेस स्कोर के बढ़ जाएंगे। और नॉन टेक्निकल पोर्शन खासकर करंट अफेयर और जीके और जीएस को बिल्कुल भी निगलेक्ट मत करो। अगर इधर आपने थोड़ा भी निगलेक्ट करिया तो डेफिनेटली पूरा पेपर आपका खराब होगा और कुछ फायदा नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि आपको पता है इंटरव्यू के लिए सिर्फ और सिर्फ 25 मार्क्स का वेटेज है, बाकी मैक्सिमम वेटेज आपका एग्जाम को है, इसलिए एग्जाम में आपका मेरिट में आना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके अलावा कुछ भी आपका डाउट है, कुछ भी क्वेरी है किसी की भी रिगार्डिंग, डेफिनेटली फ्री कभी भी आप मुझे कॉल कर सकते हो और मतलब ये इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, ओके। और जो टेलीग्राम ऐप की वीडियो अपना Apna govt job है उसमें आपको ज्वाइन करना है ताकि आपको जो अपडेट्स है वो मिलते रहे UPPCL के, ओके। ओके, इलेक्ट्रिकल के लिए जो मेन फर्स्ट ऑलरेडी हमने तीन सब्जेक्ट कवर किए थे, राइट। अभी नेक्स्ट जो सब्जेक्ट आपका आता है वो है इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Bridges and potentiometer, measurement of voltage, current, power, energy and power factor, क्या क्या यूज करते हैं इंस्ट्रूमेंट हम मेजरमेंट के लिए, इन सभी पैरामीटर्स का वो आपको याद करने हैं। Instrument transformer, digital voltmeter and multimeter, phase time frequency measurement, okay, बाद में ऑसिलोस्कोप है और फिर एरर एनालिसिस है, ये भी इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है आपके लिए। तो जो रेफरेंसेस है गेट के वन मार्क प्रीवियस ईयर आप सॉल्व करो, ठीक है। इसके साथ साथ ई एस ए भी कंपलसरी आपको करना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये भी जो सब्जेक्ट है आपका मेजरमेंट, इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, तो इसलिए अच्छे से इसका प्रैक्टिस करो। नेक्स्ट सब्जेक्ट जो आपका है इलेक्ट्रिक मशीन है, तो मशीन के आपको बेसिक लेवल पे पढ़ाई करना है, ज़्यादा इसमें डीप जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मेजरमेंट टॉपिक क्या है, single phase transformer, three phase transformers, auto transformer, इसकी इफिशियंसी कैलकुलेशन, सभी चीज़ें तीनों को अच्छे से याद करना है। Electrochemical energy conversion principle, DC machine है, three phase induction machine, single phase induction motor और सिंक्रोनस मशीन्स, ठीक है। तो इतने सारे आपको चैप्टर्स होंगे।
अच्छे से एक एक का बेसिक और main theoretical point of view से इलेक्ट्रिक मशीन को पढ़ो तो ये आपको बेनिफिट करेगा, ठीक है। रेफरेंसेस जो है, एक तो गेट के वन मार्क प्रीवियस क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, इसके साथ साथ ईएससी के भी करो, और खासकर अगर आपके पास टाइम कम है तो ईएससी में, ईएससी के लिए खासकर जो आपके चैप्टर है जैसे डीसी मशीन हो गया, ओके, ट्रांसफॉर्मर्स हो गया, तो ये एटलीस्ट प्रैक्टिस करो। बाकी GATE one mark question enough है, ज़्यादा इसमें जाने की जरूरत नहीं है। पावर सिस्टम नेक्स्ट जो सब्जेक्ट है आपका, उसमें क्या क्या करना है, तो basic concept electric power generation, ठीक है, फिर एसी डीसी ट्रांसमिशन जनरेशन हो गया, आप ट्रांसमिशन करेंगे, models and performance of transmission lines and cables किसके थ्रू करेंगे, मीडिया के थ्रू, तो वो आपको करना है अच्छे से। Series and shunt compensation, electric field distribution and insulator distribution system, ठीक है, तो ये सभी चीज़ें अच्छे से करनी है। Principle of over current differential direction and distance protection and last chapter circuit breaker system stability concept and equal area criteria. Next जो रेफरेंसेस है, गेट वन मार्क के क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो और ईएससी के भी पूरे पावर सिस्टम के क्वेश्चन सॉल्व करो, इतना नेसेसरी होने वाला है, इसलिए ये प्रैक्टिस करो, ठीक है। बाद में सबसे इंपॉर्टेंट जो सब्जेक्ट है, मैक्सिमम वेटेज आपका आ सकता है पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से। पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या है आपका, तो जो थायरिस्टर फैमिली है फर्स्ट, जो हमेशा इंपॉर्टेंट रहता है। बाद में डीसी टू डीसी कन्वर्जन, ठीक है, single and three phase configuration of uncontrolled rectifiers, voltage and current commutated thyristor based converters, bidirectional AC DC voltage source converters, magnitude and phase of line current harmonics for uncontrolled thyristor based converters, power factor, distortion factor, ठीक है, अच्छे से करना है। Single phase and three phase voltage current source inverters और साइनसोइडल पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको करना है तो आप कर सकते हो, लेकिन इसमें से single phase and three phase voltage and current source inverter से ज़्यादा क्वेश्चन आपको पूछते हैं, ठीक है। तो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से भी आपको रेफरेंस में गेट वन एंड टू मार्क्स के क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। टू मार्क्स के क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि कभी कभी क्या होता है डायरेक्टली वो कॉपी पेस्ट करेंगे, ठीक है, तो इसलिए आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए कि कैसे आपको सॉल्व करना है। बेसिकली न्यूमेरिकल ज़्यादा आपको पूछेंगे पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से, तो इसके लिए भी अच्छे से प्रैक्टिस आप करो। ईएससी के क्वेश्चंस आप लगा सकते हो, अगर मैक्सिमम आपको लगा नहीं क्वेश्चन तो जो फर्स्ट चैप्टर आपका है, जो थायरिस्टर मॉसफेट आईजीबीटी है, सभी इसमें आ गए, तो ये इसका प्रैक्टिस अच्छे से करो, ठीक है। बाकी किया तो भी चलेगा, नहीं तो भी चलेगा, लेकिन गेट के ये तो कंपलसरी है, ठीक है, इसमें कोई आपका ऑप्शन नहीं है। जो नेक्स्ट सब्जेक्ट है ईएमटी है, तो ईएमटी से basically Coulomb's law, electric field intensity, electric field density, Gauss law, divergence theorem, ये अच्छे से करना है, बेसिक आपको करना है। Electric field potential due to point line plane, ये अच्छे से आपको करना है। स्पेरिकल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Effect of dielectric medium, capacitance of simple configuration, Biot Savart law, Ampere's law, जो भी जितने भी लॉज इधर दिख रहे हैं अच्छे से करो, सबके स्टेटमेंट, सबका एप्लीकेशन सब आपको बताना चाहिए। Magnetomotive force, reluctance, magnetic circuit, self and mutual inductance of simple configuration, ठीक है, इतना सब आपको अच्छे से करना है। मेन जो है ईएमटी बेसिक लेवल पे पढ़ना है, ज़्यादा अपने को डीप जाना नहीं है, ठीक है।
थेरोटिकल वे से पढ़ो थेरोटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ो तो अच्छा रहेगा और एडवांटेज भी आपको मिलेगा। रेफरेंसेस में गेट के वन मार्क क्वेश्चन प्रैक्टिस करो और ईएससी के खासकर ये जो आपका पोर्शन है, जो लॉज है, ठीक है, सभी इसमें इंक्लूड करता हूँ मैं। एंड जो नेक्स्ट है electric field potential due to line point plane, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है तो ये छोड़ दो। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है magnetomotive force, electrons magnetic circuit, self and mutual inductance, तो इसके भी क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर सकते हो। Next analogue and digital electronics, ठीक है, तो सबसे पहले डायोड्स के एप्लीकेशन जितने भी है, चाहे क्लिपिंग, क्लैंपिंग, रेक्टिफायर हो, सभी आपको करना है इसमें। बाद में एम्पलीफायर्स, तो एम्पलीफायर में बीजेटी और मॉसफेट दोनों का कॉम्बिनेशन आपको पढ़ना है, जिसका बायसिंग इक्विवेलेंट सर्किट रहेगा, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स रहेगा। ऑसिलेटर है, फीडबैक एम्पलीफायर से, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो आपका चैप्टर है वो ओपैम्प है, ओपैम्प से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको पूछेंगे, ठीक है। और जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर इसमें है कॉम्बिनेशन सीक्वेंशियल लॉजिक सर्किट्स, तो इसमें से भी सभी चीज़ें जो है मल्टीप्लेक्सर, डीमल्टीप्लेक्सर, इनकोडर, डिकोडर, बाद में सीक्वेंशियल लॉजिक सर्किट में काउंटर, शिफ्ट रजिस्टर, सभी चीज़ें अच्छे से करने हैं। काउंटर के सभी टाइप्स आपको करने हैं। सैम्पल सर्किट का basic A to D converter और डी टू ए कन्वर्टर में जो टाइप्स है वो अच्छे करने हैं, और बेसिक जो इसका न्यूमेरिकल आते हैं, रेजोल्यूशन फाइंड करो, आउटपुट फाइंड करो, इनपुट दिया है, तो वो भी आपको अच्छे से करना है, ठीक है। तो इतने सभी चीज़ें अच्छे से करो। एनालॉग डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स अगेन बहुत अच्छे क्वेश्चन आपको इसमें से देखने को मिलेंगे और मैक्सिमम क्वेश्चन आपको इसमें से देखने को मिलेंगे। प्रैक्टिस के लिए गेट के one mark and two mark आपको प्रैक्टिस करना ही है, इसके साथ साथ ई एस आई का भी प्रैक्टिस करना है, ठीक है, क्योंकि थोड़ा बहुत इसमें एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको करना है, तो जितने ज़्यादा न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे उतना ही आपका अच्छा सा एनालिसिस डेवलप होगा और वो ही आपका इंप्लीमेंट आप कर सकते हो एग्जाम हॉल में। और लास्ट जो है वो है मैथमेटिक्स, तो मैथमेटिक्स में ऑलरेडी लीनियर अलजेब्रा मैंने बताया था आपको लास्ट टाइम। नेक्स्ट आपका प्रोबेबिलिटी आता है, फिर complex, vector analysis, differential equation, calculus, सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। मैथ्स में से कोई भी चैप्टर वो पूछ सकता है, इसलिए अच्छे से आपको करना है। और रेफरेंसेस सिर्फ गेट के one mark previous year question सभी branches के आपको एक बार सॉल्व करने हैं, फिर आपका काम हो जाएगा, ठीक है। बाकी इलेक्ट्रिकल का paper overall easy to moderate रहेगा, ज़्यादा चेंज नहीं होगा। और जितना भी मैंने आपको बताया है, चाहे गेट हो ई एस सी हो, तो उसको ही फॉलो करो कंपलसरी। मेन क्या है, मैक्सिमम टाइम सबका रिविजन होना चाहिए, यही चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी चीज़ कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके अलावा आपको कुछ भी क्वेरी हो, कुछ भी डाउट हो, तो डेफिनेटली आप कमेंट कर सकते हो। अदरवाइज मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर सकते हो, और व्हाट्सएप नंबर आपका होगा ही अपना आपका, तो उधर भी आप मुझे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ाई करो, लास्ट के जस्ट आपके थर्टी डेज है, तो उसको अच्छे से यूटिलाइज करो, जो भी अपना स्ट्रेटेजी है वो उसको इम्प्लीमेंट करो। और मेन जो है अपना नॉन टेक्निकल पोर्शन है, तो इसको निगलेक्ट मत करो, और खासकर इसमें से भी करंट अफेयर सेक्शन, क्योंकि रीजनिंग आपका पूरा स्कोरिंग है, हिंदी भी जिनको आता है ठीक है, हो सकता है, लेकिन ये जो है वो डिसाइडिंग फैक्टर रहेगा, इसलिए टेलीग्राम के अपने पीडीएफ जितने भी आ रहे हैं वो अच्छे से आपको रेफर करना है। तो कंप्यूटर साइंस के भी लास्ट टाइम जो है तीन सब्जेक्ट और एक मैथमेटिक्स हमने डिस्कस किए थे, ठीक है। तीन सब्जेक्ट आपके D L D, O S और सी ओ ए था। नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका सब्जेक्ट है कंप्यूटर नेटवर्क, उसमें से क्या क्या करना है आपको। तो फर्स्ट जो है पूरा ओ एस आई मॉडल अच्छे से करना चाहिए, पूरा कंप्यूटर नेटवर्क उस पर डिपेंड है, ओके। ओ एस आई का जो मॉडल्स है और लेयर्स है तो हर एक लेयर का डिटेलिंग आपको होना चाहिए, चाहे वो प्रेजेंटेशन लेयर के प्रोटोकॉल्स हो, उसमें क्या क्या चीज़ें रहती है, फिर डेटा लिंक लेयर के प्रोटोकॉल्स हो, ठीक है, उसमें जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है, जैसे कि आपका आता है मीडियम एक्सेस कंट्रोल, ठीक है, जिसमें कंजेशन कंट्रोल आता है। तो अच्छे से सभी चीज़ें करना है और वही पूरा आपका जो है वो नेट कंप्यूटर नेटवर्क है जो आपके सामने टॉपिक्स है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर है और मैक्सिमम क्वेश्चन आपको इसमें से देखने को मिलेंगे। रेफरेंसेस के लिए गेट के one and two marks question का अच्छे से प्रैक्टिस करो, ठीक है। मेन आपका इसमें से थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्वेश्चन पूछेंगे तो वो भी आपको आना चाहिए, ओके। नेक्स्ट जो है डेटाबेस है, डेटाबेस भी ईजी है और अच्छे से आप क्विकली कर सकते हो। ER model, relational model, relation algebra, tuple calculus, okay, SQL बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और integrity constraint, normal forms, file organisation, indexing, B और बी प्लस ट्री दोनों करो, ट्रांजेक्शन कॉन्करेंसी कंट्रोल ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसके लिए भी आपके जो रेफरेंसेस है वो सेम होने वाला है गेट के one and two marks questions. Next है टीओसी। तो टीओसी के लिए ज़्यादा वेटेज इसको नहीं मिलेगा, जस्ट कम क्वेश्चन पूछेंगे, लेकिन फिर भी आपको कंप्लीट करना है सिलेबस, क्योंकि इधर से आपको just one to two question भी आए, ओके, ये बहुत ही मिनिमम बोल रहा हूँ मैं, at least five to six question भी आए तो इसमें से आपको आना चाहिए, ठीक है। तो regular expression and finite automata, context free grammars and push down automata, regular context free language, pumping lemma, turing machines and undecidability, ठीक है। ये आपका पूरा चैप्टर सबको पढ़ना है और जस्ट इसके गेट के वन मार्क क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, टू मार्क की जरूरत नहीं है, गेट के वन मार्क क्वेश्चन आपके इनफ है टीओसी के लिए। नेक्स्ट आता है टीओसी के बाद कंपेयर डिजाइन। तो कंपेयर डिजाइन में lexical analysis, parsing, syntax related translation, confirm question, run time environment, intermediate code generation, local optimization, data flow analysis, constant propagation, liveness analysis, common sub expression, elimination, ठीक है। तो ये ज़्यादा इसमें भी डीप में जानी है, जैसे आपका basic plus theoretical point of view से पढ़ो, अच्छे से आपका हो जाएगा कंपेयर के, ज़्यादा वेटेज नहीं इसको मिलेगा। और प्रैक्टिस के लिए गेट के वन मार्क क्वेश्चन इनफ है, ठीक है, ज़्यादा आपको इसमें करने की ज़रूरत नहीं है। और लास्ट जो है आपका प्रोग्रामिंग डेटा स्ट्रक्चर, तो इसमें कंबाइनिंग कर दो। प्रोग्रामिंग में खासकर सी और इसके साथ आपको जावा भी पढ़ना होगा, ठीक है। और बाद में जो भी आपके कंसेप्ट है प्रोग्रामिंग के बेसिक, जो कि अरे आ गया, स्टैक आ गया, क्यू आ गया, लिंक लिस्ट, सभी चीज़ें आपको करनी है, ठीक है। डेटा स्ट्रक्चर्स के सभी कंसेप्ट आपको अच्छे से करने हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अल्गोरिथम में भी सर्चिंग, सॉर्टिंग, हैशिंग आ गया, ठीक है। Asymptotic worst case time and space complexity, हमेशा कंफर्म क्वेश्चन आपको हर एक एग्जाम में मिलेगा इसमें से, तो हर एक एग्जाम के लिए आपको करना है। नेक्स्ट कंफर्म क्वेश्चन आपको मिलेगा ग्रीडी डायनामिक प्रोग्रामिंग और divide and conquer algorithm techniques से, ठीक है। Graph reverser, minimum spanning trees बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मिनिमम स्पैनिंग ट्रीज और शॉर्टेस्ट पाथ, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ओके। तो जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने इधर गोल ये किया है, राउंड किया है, उसके टू मार्क क्वेश्चन सॉल्व करो। डेफिनेटली वन मार्क सबके करना है, लेकिन टू मार्क्स खासकर ग्रीडी डायनामिक डिवाइड कॉन्कर, ठीक है, वर्स्ट केस के करो। इसमें आपको लिंक लिस्ट है, बाइनरी सर्च ट्री है, हिप्स है, अरेज के भी कर सकते हो, जो आपका मिनिमम स्पैनिंग ट्री और शॉर्टेस्ट पाथ ये भी कर सकते हो, ठीक है? बाकी वन मार्क इनफ है और प्रोग्रामिंग सी का अच्छे से प्रोग्रामिंग करो बेसिक प्रोग्रामिंग एटलीस्ट आपको आना चाहिए, क्योंकि बेसिक प्रोग्राम वो पूछ सकते हैं आउटपुट निकलना ही ओके तो इतना आपको करना है। और लास्ट जो आपका होगा मैथमेटिक्स तो मैथमेटिक्स में ऑलरेडी लीनियर अलजेब्रा हमने किया है, उसके साथ साथ probability statistics and discrete mathematics ये भी इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा वेटेज आपका लीनियर अलजेब्रा के बाद प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स में आएगा, ठीक है? तो इतने सारे चीज़ें अच्छे से आप करना है और इसके लिए भी गेट के वन मार्क क्वेश्चन इनफ है टू मार्क के जाने की ज़रूरत नहीं है, गेट के वन मार्क ही आप एडजस्ट करो, ठीक है? अभी कुछ भी डाउट है क्वेरी है तो डेफिनेटली कमेंट कर सकते हो और इंस्टाग्राम में डीएम कर सकते हो व्हाट्सएप पे भी आप मैसेज कर सकते हो। मेन जो सीएससी का जो पूरा आपका सिलेक्शन का ये क्राइटेरिया रहेगा और सिलेक्शन का जो बेस रहेगा वो आपका करंट अफेयर सेक्शन रहेगा, क्योंकि टेक्निकल आपका बहुत ही ईजी आएगा थ्योरेटिकल ज़्यादा आएगा, ठीक है? और सभी कैंडिडेट के लिए अच्छा होगा। तो करंट अफेयर और हिंदी खासकर, ये दोनों आपका डिसाइडिंग फैक्टर है, इसलिए नॉन टेक्निकल पे भी फोकस करो रीजनिंग में डेफिनेटली आप अच्छे स्कोर कर सकते हो, सभी कैंडिडेट कर सकते हैं, ठीक है? लेकिन जो कैंडिडेट सभी नहीं कर सकते, उसमें अपने को अच्छे से स्कोर करना है, ताकि आपका जो सिलेक्शन के चांसेस है, वो बढ़ जाए राइट तो इसलिए अच्छे से ये थर्टी डेज़ को यूटिलाइज करो और फिर इसके बाद डेफिनेटली फाइनल वीडियो आएगा आपका तो उसके लिए वेट करना है। और टेस्ट सीरीज़ का जो है डेफिनेटली ट्राई कर रहा हूँ तो आई होप कि हो सके, नहीं हुआ तो भी चलेगा, इतना आपको प्रैक्टिस इनफ है, ठीक है? जस्ट एक दो टेस्ट का मैं देखता हूँ होता है कि नहीं, ठीक है?